This Lallantop video is brought to you by Yakult. Yakult पाचन में सुधार और प्रतिरक्षा बढ़ाने में मदद करता है। प्रतिदिन याकुल्ट का सेवन करें।
एक नए O T T platform open theatre dot in पर एक नई फिल्म आई है। फिल्म का नाम है Andaman. कोरोना काल के दौरान की कहानी है। ये शायद हिंदी की चुनिंदा फिल्मों में से एक है जिसमें कोरोना का दौर दिखाया गया है। कैसी लगी हमें Andaman, आइए आपको बताते हैं। ये कहानी है Andaman गांव की, जहां अभिमन्यु प्रताप पंचायत सचिव के पद पर नियुक्त हुए हैं। अभिमन्यु नियम कायदों का पालन करने वाले एक जागरूक नागरिक हैं। पढ़ने लिखने में हमेशा अव्वल रहे हैं। बोर्ड एग्जाम में स्टेट टॉपर रहे, यूनिवर्सिटी में भी गोल्ड मेडल जीता, लेकिन आई ए एस के इंटरव्यू में अभिमन्यु फेल हो जाते हैं। निराश होकर अब पंचायत सचिव की नौकरी कर रहे हैं। लेकिन यहाँ गांव की व्यवस्था तो और भी निराशजनक है। शहर से कटे Andaman की हालत बदहाल है। गांव में अस्पताल तक नहीं है। शहर को जाने वाली लंबी सड़क भी जर्जर हालत में है। अभिमन्यु मुख्यमंत्री को गांव की नदी के ऊपर शहर से जोड़ता हुआ एक पुल बनाने की गुजारिश करती चिट्ठी लिखते हैं। इस टाइमलाइन में मार्च दो हज़ार बीस आ जाता है। प्रधानमंत्री देश भर में लॉकडाउन लगा देते हैं। अभिमन्यु को शहर से कटे Andaman गांव में quarantine center संभालने की जिम्मेदारी मिलती है। लेकिन यहाँ अभिमन्यु को सिर्फ कोरोना वायरस का सामना नहीं करना पड़ रहा, बल्कि गांव वालों में धसे छूत अछूत, हिंदू मुसलमान और ऊंच नीच के वायरस से भी दो चार होना पड़ रहा है। अभिमन्यु कोरोना काल में Andaman की व्यवस्था सुचारू रूप से चला पाता है या नहीं, ये जानने के लिए W W W dot open theatre dot in पर स्ट्रीम करें Andaman. इस फिल्म को लिखा है आनंद राज ने और बहुत ही कमाल लिखा है। इस फिल्म की राइटिंग सबसे मजबूत पिलर है जो फिल्म को अंत तक खड़ा रखने में मदद करती है। आनंद ने अपनी लेखनी में यूपी के गांव को बारीक डिटेलिंग के साथ उतार दिया है। Andaman गांव बहुत ही असल लगता है, इसके लोग भी असल लगते हैं। शायद ये पहली फिल्म है जिसमें लॉकडाउन का दौर दिखाया गया है। एक यूपी के गांव के quarantine center में उस वक्त क्या हालात रहे होंगे, इसका एकदम सटीक नहीं तो बेहद करीबी चित्रण इस फिल्म में दिखाई पड़ा। आनंद राज ने गांव की प्रधानी की हरिजन सीट के लिए बाहुबलियों द्वारा की जाने वाली धांधली, जातिवादी, धर्मभेद, पढ़े लिखे ऊंचे पदों पर पहुंचे लोगों की दहेज की भूख को भी बहुत ही वास्तविक ढंग से कहानी में पिरोया है। हाँ, अंत में उन्होंने भी हैप्पी एंडिंग का रूट पकड़कर अभिमन्यु को एक आम आदमी से हीरो वाली श्रेणी में डालने की कोशिश की है, जो हल्की खटकती है, लेकिन फिर भी इस नायाब सोच और सब्जेक्ट के लिए बतौर राइटर आनंद राज को साधुवाद। आनंद ने ही फिल्म में अभिमन्यु प्रताप की मुख्य भूमिका निभाई है। अभिमन्यु के मामले में आनंद राइटिंग से उन्नीस पढ़ते हैं, लेकिन संभाल लेते हैं। कोई खास खामी नजर नहीं आती। नियम कायदों के सख्त पालक अभिमन्यु का सदा चित्रण करने में भी आनंद राज बहुत हद तक सफल हुए हैं। फिल्म में झल्लू की भूमिका निभाने वाले जयशंकर पांडे ने भी गरीबी और जाति के नाम पर दबाए गए अधेड़ की भूमिका शानदार ढंग से अदा की है।
एम एल सी बनने का ख्वाब देखने वाले बाहुबली के किरदार में Ambarish Bobby ने भी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। हल्कू नाम के युवक के रोल में विशाल अगिरन और इसकी पत्नी झुमकी के रोल में अनामिका कदम्ब की एक्टिंग भी अच्छी रही। फिल्म में Rajesh Tailang और Sanjay Mishra जैसे कलाकार भी गेस्ट रोल में नजर आते हैं। दोनों ही कमाल है, आगे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। Andaman को डायरेक्ट किया है फिल्म पत्रकार रह चुकी स्मिता सिंह ने। ये स्मिता की पहली फिल्म है। बतौर निर्देशक ये उनकी छोटी सी ही सही लेकिन अच्छी शुरुआत है। एक बंधे बजट में लिमिटेड संसाधनों का इस्तेमाल कर स्मिता ने Andaman की कहानी के साथ निर्देशक के तौर पर पूरा न्याय किया है। Andaman प्रोडक्शन स्तर पर उतनी अपीलिंग नहीं लगती। कास्ट में भी मुख्य एक्टर्स को छोड़ बाकी एक्टर्स एवरेज अभिनय करते दिखते हैं। बावजूद इन कमियों के फिल्म अपनी महीन और रियलिटी के करीब राइटिंग की बदौलत अंत तक बांधे रखने में कामयाब होती है। हमारे हिसाब से तो Andaman को एक बार जरूर देखा जाना चाहिए। आपके लिए रिव्यू किया था हमारे साथी शुभम ने। देखते रहिए The Lallantop। शुक्रिया।